अभी तक भारत का पानी में तैरता हुआ एक डाकघर फेमस था, लेकिन अब एक दूसरा post office लाइमलाइट हासिल कर रहा है। दरअसल भारत में पहला 3D printed post office बनकर आम जनता के लिए खुल चुका है। इसका उद्घाटन केंद्रीय मंत्री Ashvini vaishnaw ने किया। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए डाकघर निर्माण का एक क्लिप भी शेयर किया है।
This city presents always a new picture of India. The new picture that you saw today in terms of this 3D printed post office building, that's the spirit of India today.
बता दें कि ये post office Karnataka में बेंगलुरु के कैम्ब्रिज लेआउट क्षेत्र में खोला गया है। इससे भी अच्छी बात यह है कि ये post office तय डेडलाइन से पहले बनकर तैयार हुआ है। इसके निर्माण के लिए 45 दिन का समय तय किया गया था, लेकिन 43 दिन में ही ये बनकर तैयार हो चुका है। इसे लार्सन एंड टर्बो लिमिटेड और भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान मद्रास यानी कि IIT Madras ने मिलकर तैयार किया है। दरअसल इस डाकघर को एक मशीन के जरिए बनाया गया है जिसमें 3D concrete printing का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक स्वचालित रोबोटिक प्रिंटिंग का इस्तेमाल होता है जो फीडर डिजाइन के अनुरूप कंक्रीट की परत दर परत जमा करता जाता है। इसकी मजबूती के लिए इसमें विशिष्ट प्रकार का कंक्रीट यूज किया जाता है ताकि एक लेयर से दूसरी लेयर एकदम जुड़ी रहे। इस post office को बनाने में कुल खर्च करीब 23 लाख रुपए का आया है, जो पारंपरिक तकनीकों की तुलना में 30 से 40% कम है। IIT Madras के प्रोफेसर मनु संथानाम ने इस इमारत की 3D printing के लिए L&T यानी कि लार्सन एंड टर्बो को तकनीक सहायता प्रदान की है। बताया जा रहा है कि इमारत के निर्माण में इस्तेमाल की गई 3D printing तकनीक डेनमार्क से आयात की गई थी और इसका सबसे बड़ा फायदा ये हुआ कि इसमें घुमावदार डिजाइन को आसानी से शामिल किया जा सका है। वहीं इस सफलता पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट करके बधाई दी है।